सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताके कोई खबर रहना जाए असलाम आलेकुम खब किया जो तेरे वादे पर एतिबार किया वो वादे वो दावे जो हकूमत कर रही है आट नौ माँ से कर रही है रमजान आ गया और आज पहला रोजा है कल भी आई थी मौहामने खुसूसी बराय अतलास फुर दौस आशी खावान साहिबा और उन्हें सब और अफ़तार में जो बिजली की फरामी है उसको यकीनी बनाया जाएगा और उसको यकीनी बनाने की हिदायत कर दी गई है अब ये तो वही लोग बता सकते हैं जितके घर में रात से बिजली नहीं है कितनी अफ़तार और सहर में खया लगा रहा है आवाम का उनकी तकलीफो का, उनकी परिशानियों का, जब बात की जाती है, पर दोस आशिकावान साहिबा की जानब से ब्रीफिंग के जरीए के सबसीडी मिल रही है, और वो सबसीडी आपको यूटलिटी स्टोर्स में अशिया पर सस्ती करके हम देंगे, लेकिन अशिया सस्ती तो कहां से होंगी, लोग रूल गए हैं, परिशान हो गए हैं, आते हैं, काबीना के फैसले होते हैं, और कभी 18 लुकाती अजिंडा होता है, कभी 16 लुकाती अजिंडा होता है, लेकिन उसके पाद अमल दरामत कितना होता है, ये बहुत बड़ा सवाल है, इसी सवाल को जरा मुठाएंगे और आपने मैमानों से बात करेंगे, हमारे साथ नजीर लगारी साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया नजीर साथ प्रोड़ाम में जॉइन करने के लिए, और पाकिस्तान तरेकेंच साथ की नुमाइंदगी कर रहे हैं, शौकत बस्रा साथ, आपका भी बहुत शुक्रिया, लेकिन शौकत साथ मैं लगारी साथ के साथ जाना चाहूंगे, लगारी साथ, जो मैंने शेर पढ़ा है, आपको लग रहे हैं, बहुत सही पढ़ा है, ये वादों पर इतिबार करके, बढ़ा ही खलत कर रहे हैं हम हुकूमत के, आपने तो पहला मिस्रा पहरा ना, हाँ जी, गजब किया, तेरे वादे पे इतिबार किया, इसका दूसरा मिस्रा है कि तमाम रात कयामत का इंतजार किया, अब तो शेर के लोग, मुल्क के लोग, और तमाम सोबू में बसने वारे सारे लोग, वो रात रात भर कयामत का इंतजार करते हैं, और सुबह फिर उसी सुरतहाल का शिकार होते हैं, कोई यौमे हिसाब आए तो जान शूटे, वरना जो कुछ महेंगाई ने हाल कर रखा है, जिस तरह लोगों की जिन्दगी अजीरन हो गई है, और जिस तरह से लोड शिडिंग हो रही है, यानि रमदान से पहले तो लोड शिडिंग जहां नहीं भी हो रही थी, आज पहले रोजे में वहां लोड शिडिंग देखी गई है, और ऐसे मकामात पर देखी गए है, जहां तसवर भी नहीं ता है, कि यहां से भी बजली जा सकती है, तो वहां भी बजली जा रही है, जी, तो यह तो वादू का हाल है, इनकी, की सुरतिहाल देखकर कि जिन्दगी का घोड़ा तेज रफ्तार से जा रहा है, देखें कहां जाकर थमता है, ने हाथ बाग पर है ना पाहे रकाब में, इस हकुमत की ना तो बाग पर हाथ है ना रकाब में पाऊंगे, पता नहीं कहां जाकर यह सुरतिहाल थमती है, शौकत बसरा साब को मालूम ह का शायद उनके यहां लोड शेडिंग नहोती हो, लेकिन हमारे यहां तो बहुत खराब सुरतिहाल है, कराची में तो लोग बिल बिला रहे हैं, शेरी भी उन्होंने बगहर बिजली के करिये, अब क्या अफ़तार भी बगहर बिजली के ही होगी, यह एक सवाल है, और सवाल हम भी बात कहना चाहरे हैं, ओवरनाइट चीजें चीज नहीं होती हैं, जाहर है हमारी जो कमिटमेंट्स हैं, जो वादे हैं, वो एक साफ नियत के साथ हैं, उसके लिए हमने काम शुरू किया हुआ है, लेकिन जो पाकिस्तान 40 साल जिस पाकिस्तान को लूटा गया हो, कानून हो, वहाँ पर टाइम लगेगा, आप समझते हैं कि आठ महीने में किसी के पास बेला दिन का चराग नहीं है, हाँ आप ये सवाल पूछिए, जाहरे एक साल में कोई जादू की चड़ी तो आपके पास नहीं है, लेकिन सिम्ट तो तैय कर लें, हाँ यही मैं कहने लोग की पॉजिशन के लिए, एकानूमी एक चैलेंज है हमारी हकोमत के लिए, सखत हलात हैं, नहगाई बढ़ रही है, और हमारे लिए, क्या मतलब हमारे कारकुनान, हमारी पार्टी, और फिर उसे हटके भी, पाकिस्तान में सबसे बड़ा इशू यह है, को जो बेसिक नी है, कि 30,000 अरब का करजा वरासत में मिलने वाली हकोमत, 600 क्रोड पर डेली सूद करने वाली हकोमत, देने वाली हकोमत उस करजे के उपर, और कर्ज उतारने के लिए कर्ज लेना पड़ रहा है, तो फिर मैं अर्ज करूँ आपको, चीजों को हम यह कर रहे है, कि हमने एहसास हमने लोगों के नीड के लिए हाउसिंग प्रोग्रम लांच किया है, हम कोशिश कर रहे हैं कि यह जो बिजली वाली बात आपने कही, इन्शालला टाइम लगेगा, यह चीज़ें बेतर हो जाएंगे, और खास तौर पे, रमजालन मुबारत के महीने में, लोड शेडिंग अगर बढ़ी है तो प्राइम निस्टर साब नोटस भी लेंगे, और लगारी साब ने बिल्कुल सही पॉइंट आट किया, कि इन्शालला यह जो बाते उन्होंने पॉइंट आट की है, हमारे वो सीनियर है, और हमेशा अच्छी पॉजिटिव तनकीद ऐसी करते हैं, जो इ यह उम्मीद कर लेते हैं, कि आप जो कह रहे हैं और आप जो बादे कर रहे हैं, इसा यह जान लेते हैं, लग्र की सुरते आल, सुदीव चौदीव हमारे साथे, सुदीव यूटिनिटिव स्टोर्स पर क्या सुरते हाल है, अवाम जो आ रहे हैं अश्या खुर्दोश की ख इस वक्त हम ग्रीन चैनल पे खड़े हैं और मेरे पीछे देख सकते हैं यह वो प्याज है जो यहां पर फरोक्त के लिए रखा गया है और इस प्याज में क्वालिटी भी आपके सामने है चोटे बड़े तमाम प्याज मिक्स हैं जो गौर्मेंट के एक दावा था कि हम बहुत तची चीजें मेरी चीजें मार्केट में फ्रोक्त कर रहे हैं वो आपके सामने है इसी तरह आलू जो है वो भी आपके सामने है और यहां पर जो लोग खरीदारी के लिए हैं उनका यह कहना है कि उन्हें सिर्फ 50 रुपए का प्यास खरीदने की इजाज़त है जबके इसी मेरा केमरा में आपको दिखाएगा जो के लाइनों में लगे हुए हैं सस्ती श्या को खरीदने के लिए वो बड़े कुछ खुश भी हैं और कुछ नराज भी हैं उनका यह कहना है कि हमें लाइनों में लगवा कर जो है वो जलीर किया हूए मेरे साथ एक्षैरी भी है मुझे यह बताएं कि यह हकुमत की तरफ से बड़ा अच्छे एकदाम है चाहों दी हुई है सस्ती चीजें दे रहे हैं तो फिर आप नराज क्यों दिकाई देते हैं नराज को नहीं है देखो नहीं एक किलो के लिए गंड़ा लैन में चीन लेने के लिए खरा रहना पड़ रोजों के लिए असानी हो रोजों में बार बार यहां मार्केट में ना आना पड़े इसी तरह मैं आपको थोड़ा सा इस रमजान बजार का विजट भी कराऊंगा आप देख सकते हैं के मेरे ये लेफ्ट साइड पर वो लिस्ट है जिसमें ये अलू टमार्टर प्यास पे जी हां देखिए बिलकुल यकुम रमजान है आज और हुकूमती दावे जो महंगाई को काबू करने के थे वो धरे के धरे रह गए हैं गिरा फरोश एक बार फिर से हरकत में आ गए हैं इस वक्त एम्टरेस मार्केट पर हम मौजूद हैं और यहां पर जो फल हैं उनको डब सो रुपे दर्जन के दर्मयान जो है फरोख किया जा रहा है यही हाल जो है वो दीगर फलों के साथ भी है शहरी बहुत ज़्यादा परिशान दिखाई देते हैं यकिनन महंगाई बढ़ गई है गरीब आदमी कहा जाए हमारे साथ लोग मौजूद हैं उन से बात कर लेते ह हैं आप बताएएगा सर किस रेट्स में आपने यहां पर जो है फल खरीदे हैं सबजी आखरीदी हैं और महंगाई कितनी ज्यादा बढ़ गई है रही हैं और जितनी चीज़े भी यहां पर दी जा रही है वह डुबल टुबल के साथ दी जा रही है चुकर मिशनर सहाब की से जो दूसरे लों की तरफ से जो इलानात किये गए उसके बारक्स है नम्दान में वारे का कोई कामी किया जा रहा है किसी चूरत के अंदर मरिया मोई श्ची चूरिया यहां पर भी लोग महंगाई कारोना रो रहे हैं और कहरें डैरे डबल माहे मुबारी की निस्पत से जो हकूमते पंजाब है इसने शेहर के 19 पॉइंट पर सस्ते रमदान बजार लगाए हैं और आज यकम रमदान मुबारी का है लोग इन सस्ते रमदान बजारों में शौपिंग करने के लिए आ रहे हैं खी तो फ्रोस की जा रही है और यहां पर ह क्क इन सस्ते रमदान बजारों के बाले से क्या पॉइंट आफ़ भी ँए हूए लोग क्या समझतें है कितने हाज कितने सीसे मुथम मुदार के मुधार हम उитесь मुतमेन हैं मदाऊब के बाइख असिम और हम जाञान यह तूमाठरा हैं साट रपय यह एक्किषग रुपर कुआलटी बहुत हिए रही है किंव yeni के पाहिर की निस्थ बहुत बेहतर है बाहिर में परफिये कि पसे परणी चाहा है न यहां पर आने सुने ने इनके राये सुनी इनकी राये देखी आपने तो लोगों के कहना है कि क्वालिटी किसी आतक ठीक है मुतमी ने लेकिन चीजें इतनी कम है कि लोग आते हैं इतनी दूर से रोज़ा है फैसलाबाद में तो कुछ सुरतियाल बेटना नजर आ रही थी लगाई साथ हर्म हर्म ह होता है हम किसी एक हुकूमत को तो खुसूर भाण नहीं कह सकते जो प्राइस कंट्रोल कमेटियां बनती है इनका कम होता है कि जाकर जगा जगा रेट लिस्टों के इसाफ से चैक करना कि टेम पे सभी परोगत की जा रही है यहन रही है लेकिन नजर नहीं आती है यह तो नह हट तक काबल इत्मिनान बात है कि यह जो बाजार लगाये जा रहे हैं सस्ते बाजार इनके लोगों को चीदे मिल रही है लोगों की ये शिकायद कि उनको राशनिंग के हिसाब से मिल रहा है और कम मिकदार में मिल रहा है अगर is तरह से हो तो ठीक ही है, इसलिए एक लोग age रोज का रोज खाच्रे जए ज़न के लिए ऑगर तरी देजा, लोग तो आब हम चीनी शेज फर्सकर करें, जो है वो है आजी कीमत पर मिल रही है. आप चीनी बाहर जाकर उसको बेज़ दें और पर आकर फिल लाएन में को दिखा रहे हैं लगारी साथ ये प्राइस लिस्टें आवेजा की जाती हैं लेकिन इन प्राइस लिस्टों के हिसाब से जो दुकांदार होते हैं वो कीमत में फरोग नहीं करते हैं और ये कहते हैं क्योंकि हमें आगे से महिए मजबूर हैं हाँ लिस्टें लगी हुई है ल इसमें गोश्ट जो मुरुखी का बताया जारा है वो 255 बताया जारा है इसी तरह बच्चा गोश्ट जो है वो 325 रुपे जो बताया जारे लगाई साथ और 750 मुटन का गोश्ट लेकिन अगर आपकी तारा से मैं बसरा साथ से पूछ हूँ बसरा साथ यह जो रेट लिस्टे इन रेट पर तो गोश कहीं दस्तियाब नहीं है मैं खुद भी एक खातून हूँ मैं अपनी घर की ग्रॉसरी करने जाती हूँ तो और जगा हजार रुपे किलो मटन का गोश दस्तियाब है और यही सुरतियाल फलों की है सबजियों की है और दूसरी अश्या की है कहां हैं वो कमेटियां जो लगारी साब कहरें कि वो तो प्राइस बढ़ाने के लिए काम करती है समया आपने अच्छा किया कि आपने मुखतलिफ शेहरों की रिपोर्ट्स भी दिखाई है और आपके नमाइदों ने वहां की एक्जेक्ट सिचुएशन है और यह हकोमत के लिए आई उपनर रही चीज़ें होती है कि जहां पर कंट्रोल नहीं हो रहा या जहां पर मियारी चीज़ें नहीं है वहां पर हमें हेल्प मिलती है मीडिया से भी हमारी अपनी टीमें भी है जो आपने पॉइंट आउट किया कि हमारी टीमें का है अब को और इसकरूँ एक तो पंजाब गौ़र्मन्ट में पंजाब गौ़र्मन्ट के हवाले से आपको और इसकरूँ वो आनलाइन उसकी कंप्लेंट कर सकते हैं और उसका बकायदा निर्खनामा माजूद है नमबर वन नमबर टू हमारे जो मेजिस्ट्रेट्स हैं जो प्राइस को कंट्रोल करते हैं हमने उनकी भी तदाद को बढ़ाई है पंजाब के अंदर भी और बाकी जगों पे भी इसी त 309 के करीब हैं जहां पर रमजान बजारों में मैंने खुद विजिट की हैं आप देखिए अभी एक मसला उठा रहे थे भाई फैसलाबाद से या कुछ और जोगों सिब्याल लगारी साब बिल्कुल सभी पॉइंट अट किया है देखें वहां पर आपको अगर जरूरत एक रमत आपको सुमया पहले समया यह तो बरी बेहीसी की बात बOCर फैर बिल्कुलों एक मसलमान होना अगर आपको अश्याय यहां रहारे बाहरे के मौमाल्क में चले जाए एसे एविंट्स आते हैं लोग खुद सब्राइम को चीजां और हम लोग जो बिलकुल हमारा मॉन्सेट ये है बसरसाब उनको पता हैं न कुछ नहीं होगा हमारा हमें कोई पूचने वाला है हम कितनी भी मेंगी अश्या बेच ले कुछ नहीं होने वाला मैध आपको पिर का रहा हूं अगर हमने अगर हमने ना करना होता तो हम ये मुबाइल एप्लिकेशन इशू ना करते हैं हमने बाकाइदा मुबाइल एप्लिकेशन इसलिए दिया है अब जाहर है कि तुमाद लोग तो पड़े हुए नहीं है कुछ लोग जा सकते हैं अवेरनेस कैमपेइन भी चिला रहे हैं लेकर जो हमने किया है हमने हर तैसील लेवल पे हर टाउन लेवल पे मेटीज बनाई हैं जो बाकाइदा वहां पर चापे भी मार रही हैं सर्प्राइज विजट भी हो रहे हैं अभी आप ने देखा है कि चीफ मैंने मान ली मैंने आपकी सारी बाते मान ली कि आप ये तमाम तर टीमें भी तश्कील दे दी गई हैं मुबाइल एप्लिकेशन भी बना दी गई लगारी साब लेकिन हुकूमत अपने फैसलों में खुदमुकतार नजर नहीं आती अभी पेट्रॉलियम मस्लुआ की कीमतों अगर वो तोसीक नहीं करती है तो कीमते कैसे बर जाती है जब वो अब उसने डेफर किया था उस कमेटी ने और पर प्राइम मिनस्टर ने डेफर किया भी नहीं पढ़ेगी कीमत पेट्रॉलियम मस्लुआत की कीमते नहीं बलके दूमदाम से बढ़ी है और लोगों की जेब कीमत बड़ी है अब आम आदमी जास पर जो गायस तक रसाई नहीं रखता था वो क्या करेगा उसके उसको किस तरह से वह इंधन जलाएगा चले अब तो लोगों के लिए यह रहे गए कि अपने उपर पेट्रोल चिड़के हैं और क्या करें क्या करें बड़ी मुश्किल सूर वेलकेम मैट बड़ी जो और साबिख वजीर आजम मिया मौमन नवाज शरीफ की आज जो जमानत की मुद्ध है वो खतम हो रही है चैपतों की जमानत तो ने मिली थी आज़ वो वापस जेल जाएंगे अब से कुछ दिर पहले हमने नानसान अवला साब की गुफ्त गुबी मुलाइजा की थी उनका भी यही कहना था कि यह जो वजीर हैं हकूमत के यह बात को बिगार रहे हैं इनोंने कमा काई की हवा दिया अलाकि हमारा जो इरादा था वो यह था जि बिल्कुल मियान नमाज शडीर क्यों है ओो एक है तारी के पात साथ बजे कर टायम क्या है की वो जो है यहाँ जातव उम्रा निकलेंगे और गार कॉनों को भी साथ बजे कर टायम क्या जिया अब शिवदों है और उनका यह कहना है कि परफूर अन्दास के अंदर था अकबाल किया जाएगा और यहां मिनातियो वलेकि निकला जाएगा अर जारतियो वले इसी पुराद ने हुए अगनरति पस्विकलावी निकला राही कहा कॉण है पर पहुंच चुकी है जब के साथ साथ दीगर MNAS और MTS भी जाती मेरा पहुंच रहा है और यह कान जार किया जारा है कि इस सारी के बार जो है एक बड़ा मजमा जो है वह यहां पर लग सकता है जिसमे राना सनाउला और दीगर अला क्यादत जो है वह भी आप पहुंच चु जाएंगे और वहां उनको चोड़के वापस आएंगे तो इस अवाले से अभी यह चैना कवल अस्वक्त होगा कि मदीश पॉन कोंसे एहम रहनुमा जो यहां पर आ रहे हैं लिकिन सब कर यह कहना है कि वो अपने कायद MNAS को जाती मुना से लेकर रिकोट लगपत की दर दे फैसरेली को बत आधे असी अकछा चाहिए लेकिन नूल्लीय की क्याति को जात नहीं दी कि करना यहां लेकिन लोह की कयाना है कि वो परतूर अंदाज्स में रिल्य निकालेंगे और अपने कायद का वर्फूर अंदाज्स में इसकपार करेंगे और उसको नहीं सब्सक्त जे कि जैसा कि देखा ये गया है कि नून लीग की जो क्यादत है वो काफी ज़ादा पुर्चोड से ज़रा रही है तो पुलिस पी जाती मेरा के बार पाहिनाद नहीं की गई लेकिन लेकिन नून लीग की जवाब देंगे और भरपूर अंदाज में अपने कायद के लिए रिजि बार शुक्री अपड़ेट करें था बाद अधन अपी बस्राइब सूरत रहार है बड़ेट करेंगे बस्राइब साब सूरत अब इस लौर्ट कहते हैं कि रेली में निकलने की जादत नहीं देंगे इस नून लीक जो एट वेटी है कि हम रेली की सूरत में जाएंगे मिया स आपको जैल चोड़ने, तो क्या कोई मजाहिमत भी होगी? क्या प्लान के तरतीब दिया गया है हकूमत की जाने से? समय है बिल्कुल हकोमत की तरफ से कोई मिजाहमत नहीं होगी अच्छा हकोमत का फर्ज है लाइडर की सिच्वेशन को कुंट्रोल करना ताकि हमनों अमान की सूर्टेल बेतर रहे क्योंकि दफ़ा 144 का नफास अब जलसे जलूस जो होते हैं वो बाकाइदा गौवर्मेंट यह जलसा कर रहे हैं एक मुझरम को वो मुझरम जिस पर अर्बों की लूट मार के इल्जामात हैं जो अदालत से सजा याफता है उस मुझरम को रेली में नारों की शकल में लेकर जाना आप इससे इंदाजा कर लें कि क्या जहनियत माइंट सैट है मुस्लम लिग नून का अभी पता चल जाएगा और पूरे लहोर के अंदर लहोर समया पूरे पंजाब में इन्होंने कॉल दी हुई है अपने कारकुनों को पहुंचने के लिए और मिया नवाज श्रीफ को जेल तक चोड़ने के लिए लेकिन मैं सिर्फ यह कहना चाहता हूं कि कोई शर्म होती है कोई हया ह होती है अंदाजा करें कि किस बात का जलसा किस बात का जलूस इस बात का कि यह अगर कोई और कंट्री हो जहां पर को रवायात हों लोग शर्म के मारे घरों से नहीं निकलते हैं एक कौमी मुझरम है इल्जाम आते हैं कि आपने कैसा लुका है आपने माल बनाया है चले पॉ करना चाहिए कि कुर्बानी क्या दी जा रही है और डिसेंट भी क्या होता है सियासित के अंदर भी एक तरीका एकार होता है हम पार्टिशन से पहले और क्याम पाकिस्तान के बाद के हाला देखें लोग गए हैं जेलू में ऐसा नहीं है कि यह पहली दफ़ा को वजियादम जा होता है एक अंदाज होता है यह नहीं होता है कि जनाब आप रूल्स को अगर रूल्स यह कहते हैं जेल से निकलने में रूल्स आरे आ रहे थे अब जेल जाने में आप रूल्स जो है वो उनको नहीं रखेंगे आप अगर रूल्स कहते हैं कि आपको पांच वजे जेल में हो तो होना चाहिए अगर आप नहीं मानेंगे यही बात या रास्ता यह रखा गया था सुक्राइब के लिए के भाई छोड़ो हम तुमें जेल से निकाल कर ले जाते हैं तुम जहर का प्याला नहीं पियो उसने का भी मैं अगर स्टेट की रिट नहीं मानता हूं अगर मैं रिया ठीक है, आप बारा बज़े ना पहुंचेंगे, एक बज़े पहुंचेंगे, नाद जो बज़े पहुंचेंगे, होगा क्या, कि पाकिस्तान का कानून या कह रहा था का आपको पांच बज़े जेल होना चाहिए, आप उस टाइम पर जेल नहीं गा Button होता है, आप पांच रूल्स को फालू किया है अगर रूल्स को फालू नहीं करेंगा आपके बनाए हुए कोई हमने थोड़ी बनाए है इन्हीं पार्लिमन्टीरियन्स के इन्हीं नहीं को किया है इसके पर महर लगाई है यह तरीका मौझूद था और नून लीग के पास यह तरीका मौझूद था सियासत के इंदर एक डीसेंसी होती है वो हम छोड़ रहे हैं उसको उससे हम हट रहे हैं लेकिन जो सियासी बैयानिया वो तो कहीं गुम होगे है ना खुद नूनली टूट फूट का शिकार है यहां पर हम देख रहे हैं कभी किसी को कुछ विजारत दी जा रही है किसी ओग को पार्लिमानी कमीटी का मेंबर बनाय जा रहा है वो एक जो हैं रहनुमा कि जी पी एसी चेर्मिनशिप से कौन इस्तीफा दे रहा है एक तरफ जो हैं वना टनवीर को पी एसी का चेर्मिन मना देते हैं तो ऐसी सूरतियापने जैल में जाने के बाद एक क्राइसिस पहले मव羽 है क्रासिस ये मवजूद है मियाँ शाबाश्रीफ की और जो को पहला को बहुत ज्यादा हम आँगी नहीं भुद्धि है कोच हम पढ़ रहे हैं, कोच हम देख रहें, अगर ये वे सूरतिहाल है तो फिर एक खला पैदा पीडा होता है, उस diagnosis को कोई पूरण करेगा, सञरा व्या..... क्या वो कर पाएंगे? शेख रशीद साब ने इस मुलाखाद में बड़ा अहम किर्दारदा किया है मुलाखाद में किया कुछ तैप आ गया है जाने के मारे नुमान दे गुलाम मुर्तुजा माहिसादे गुलाम मुर्तुजा क्या कोई विजारत दिये जाने का इमकान है क्या बात चीत क्या होई है इस मुलाकात में? क्या बात चीत करके अब आज की जो मुलाकात में मजीद बात चीत हुई है वो मुलक की महाशी सुर्टेहाल और आई-म-FK पैकेच्च में बिजारत दी जाने का भी इमकान है क्या इसी कोई बात हुई है? जी बिलकुल वजारत जो है उन्हें इस से पहले भी वजारत पैट्रोलियम जो है वो आफर की गई थी और इन दोनों को पहले ये दो वजारते होती थी थी फिर बाद में डिवीजन्स इनको बनाया गया अब तो दोबारा आज इसको जो है वो दोबारा वजारतों में तब्सिया गया है अच्छा पैट्रोलियम और कुजरती विसाइल जेवक। साथ जो वजारत है उसे चीप पानी बिजली हो थी लेकि लेकि नवे वजाथे थावराई है तो यह दोनों को अब लैदा वजारते बना दिया से यह जो हमारे तरह यह कह रहे हैं कि चाहिए इसी वजय से है कि उन्हें ये आफर की जा रही है कि वो वजारते पट्रॉली वक्तलमदान चुछा है वो संभाले लेकिन अभी तक उन्होंने कोई ऐसा इस वाले से ग्रीन सिगनल नहीं दिया है लेकिन जब बात चीद हुई है तो उसमे उन्होंने इंकार भी नहीं किया इस तरह से मुस्बत एक मुलाखात रही है और अगर वजरियादम समझते हैं कि वो उनकी बात उसको जाहर है मान लेंगे तो बिनाजी तौर पर उनके पॉर्ट्पोलियो का अलान जो है वजरियादम की चानब से कर दिया जाएका और बहुत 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 शुक्रिया बहुत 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 शुक्रिया आमें अपडेट करते हैं नमाइंदे बससाब लास्ट ली बस कॉमेंट कर दें क्यूंकि अब सिर्फ ये वज़ा तो नहीं थी ना अंदर भी कुछ मौमलात थे कुई ग्रूप इनके लिए की जा रही थी असद उमर साब के लिए तो मौम हैं और ट्रस्टेड साथी हैं प्राइमिस्टर इमरान खान के बहुत जल्द काबीना में होंगे और पॉर्टफोलियो भी मौस्ट प्राबिबली यही जो पेट्रॉलियम का बता रहे हैं शायद वही उनके पास जाए तो देखें पहली बात तो यह है कि कैप्टन टीम के इ अशाद उमर साथ ने उन हालात में जब पाकिस्तान को मिला बहुत महिनत की बहुत बागदोर की लेकिन अब वह उससे बहुतर चौइस उनका प्राइमिस्टर का यह है कि हम मैकसिमम कोशिश करें कि जो बहुतर हम पाकिस्तान के लिए कर सकते हैं वह उनको भी लेकर आया है उनको भी ट्राइक करेंगे अशाद उमर साथ किसी और जिम्मेदारी में चले जाएंगे ऐसी इसमें कोई पॉइंट के अंदर फ्रिक्शन या खान साथ के साथ ऐसा कुछ भी नहीं है बिल्कुल पॉइंट टेके लास्मिनट है आपके सार कॉमेंट्स हाँ जी वह तो चले है रजा बाकिर और शबर जादी जी वह आई एम एफ की फर्माश पर जिन जिन लोगों को लिया जाना था लिया जा चुका है और शबर जादी साब पहले तो से वह अपने आपको वहां से पता नहीं अब आफबी आर के चेर्मैन बनने के बास वह जो सेल्स टेक्स पाकिस्तान में इसी नोट के साथ आप दोनों साथ बहुत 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 शुक्रिया लगाई सब आपकभी बसे सब आपकभी बसे सब यही हम दुआ करे रहे हैं मुलक को और कौम यही दूआ कर रहे हैं बहुत कि मौमलाद सही हो जाएं अवाम के लिए कुछ बेतर हो यह उम्मीद जरूर है इस हुकूमत से इसी नोट के साथ आप से होगी इन्शाला कल मुलाखाथ अल्ला हाफिस अपना बहुत खया लगे